इस वीडियो को आपने क्लिक किया है, इसका मतलब ये हुआ कि आप भी शिक्षक बनने का सपना देख रहे हैं, खासकर उत्तर प्रदेश में आप शिक्षक बनना चाहते हैं, इसीलिए आपने डीएलएड या बीएड किया, उसके बाद आपने क्या है यूपी टेट या सीटेट क्वालिफाई किया है, या फिर हो सकता है दोनों क्वालिफाई किया हो। तो ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा, कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलेगी आपको। सुपर टेट है क्या, कैसे सिलेक्शन होता है, कौन कौन फॉर्म भर सकता है, कितनी सैलरी मिलती है, आवेदन के लिए आयु कितनी चाहिए, वैकेंसी कब तक आ सकती है, कैसे तैयारी करें, कंप्लीट सिलेबस क्या है, माइनस मार्किंग है या नहीं है, सारी चीजें और क्या क्या बदलाव आगे हो सकते हैं, उन सभी चीजों की हम बात करेंगे। तो अगर आप जल्दी में हैं तो इस वीडियो को स्किप कर दें, क्योंकि ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा, टाइम आपको निकालना पड़ेगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा और इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप सीरियसली शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप तैयारी शुरू कर देंगे, वरना भीड़ तो बहुत है लेकिन उसमें सिलेक्शन कम ही लोगों का होता है। ठीक है, दस लाख फॉर्म भरते हैं लोग, उसमें चालीस हजार या पचास हजार लोग ही जॉब पाते हैं। तो अगर आप वाकई में शिक्षक बनना चाहते हैं, इस चैनल से जुड़े हैं, तो आप इस वीडियो को शुरुआत से अंत तक देखिएगा, बहुत सारी चीजें आपको यहां से सीखने को मिलेंगी। शुरू करते हैं। हमने अब यह ठाना है एक सीट तो पाना है। ये बात हमने इसलिए लिखी हुई है क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं, जैसे कोई वैकेंसी निकली उसमें कहते हैं कि यार मुश्किल से बीस हजार वैकेंसी निकली, इसमें चांसेस कम है। ठीक है, तो ऐसा नहीं है। आपको कितनी सीट चाहिए मैटर ये करता है। आपको दस बीस सीट तो नहीं चाहिए ना, आपको सिर्फ एक सीट अपनी रिजर्व करनी है बस। ठीक है, एक सीट करनी है वैकेंसी, चाहे वो दस हजार आए चाहे वो एक हजार आए। हाँ, वो बात अलग की है कि अगर ज़्यादा वैकेंसीज होती हैं तो चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं, लेकिन ये अपने अंदर नहीं सोचना। आपको ये सोचना है कि हमें तो सिर्फ एक ही सीट चाहिए ना, एक कुर्सी चाहिए, प्लास्टिक वाली मिल जाएगी तो उस पर बैठ जाना सरकारी स्कूल में, और अगर अच्छी मिल जाए तो आपकी किस्मत। तो आपको एक सीट पक्की करनी है। कैसे पक्की होगी? एक सौ पच्चीस नंबर से ज़्यादा जब आप लाएंगे तब आपकी ये सीट पक्की होगी। ये हम टारगेट लेकर के चल रहे हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोगों की एकेडमिक मेरिट कम होगी और बहुत सारे लोगों की एकेडमिक अच्छी होगी। एकेडमिक क्या है, कैसे आपको निकालना है गुणांक, इसके लिए एक हमने अलग से वीडियो बनाया था जो आपको यहाँ पर आई बटन में कार्ड में दिख रहा होगा, क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर आप नीचे कमेंट बॉक्स चेक करें, वहां पर भी वो वीडियो आपको मिल जाएगा। एग्जाम डेट हमने नवंबर मान करके रखा हुआ है यहाँ पर, ये एक संभावित डेट है एग्जाम डेट, ठीक है। अगर हम जुलाई से काउंट करें तो आपके पास लगभग छह महीने का समय है।
और बहुत सारे बच्चे क्या हैं, इधर उधर वैकेंसी कब आएगी कब नहीं आएगी, पचासों वीडियो देख रहे हैं। तैयारी वाला कोई परीक्षा वाला अगर कोई वीडियो डाल दें, कोई क्वेश्चंस हम आपको करा दें, हमने देखा है, आप अपडेट वाले वीडियो को देखिएगा, उस पर लोग देखते हैं चालीस हज़ार व्यूज या बीस हज़ार लोग देखते हैं। लेकिन जब हम कोई संविधान का थ्योरी वाला टॉपिक या कोई डालते हैं तो इसको मुश्किल से दस हज़ार या पाँच हज़ार लोग देखते हैं। तो आप क्या करें, आपको अपनी तैयारी चुपचाप करते रहनी, ज़्यादा हल्ला नहीं मचाना है, दिखावा नहीं करना है कि हमें सब कुछ आता है, ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं रहना है, ठीक है। ये मान करके चलिए कि आपको कुछ भी नहीं आता है, अभी आप सीख रहे हैं, आप लकी हैं। वो इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि जो पिछली शिक्षक भर्ती हुई थी नवंबर में यूपी टेट हुआ था I think 18 नवंबर को, और जनवरी में परीक्षा हो गई थी 6 जनवरी को, वो भी मतलब 6 दिन तो वो छोड़ दीजिए, पढ़ने वालों के लिए टाइम कितना मिला था, सिर्फ और सिर्फ दो महीने का, क्योंकि भाई नवंबर के बाद दिसंबर और ज... अरे दो महीने का भी टाइम नहीं मिला, ठीक है। उसी में फॉर्म भी भरना और बहुत सारी चिंताएं बन जाती हैं जब पता चलता है कि हम एक वैकेंसी के लिए, एक जॉब के लिए आवेदन कर रहे हैं। तो यहाँ पर तो दो महीने का भी समय नहीं था, ठीक से अगर आप काउंट करेंगे तो एक ही महीने का समय था। आपके पास कितना समय है, हम ये टारगेट करके चल रहे हैं कि छह माह का समय है, ठीक है। तो आप लकी हुए, इसलिए आप तैयारी आज से शुरू कर दें, ठीक है। घर पर ही बैठ करके बहुत अच्छी तैयारी की जा सकती है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप कोचिंग ज्वाइन करें तभी आप तैयारी बेहतर कर पाएंगे, ठीक है। बहुत ही जल्द हम आपके लिए कुछ इंटरव्यू प्लान कर रहे हैं, अगर वो लोग एग्री हो जाते हैं तो इस चैनल पे आपको जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनका इंटरव्यू आपको देखने को मिलेगा। हमारे जानने वाले में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं, कम से कम सात आठ लोग ऐसे हैं जो बिना यूट्यूब के, मतलब यूट्यूब चैनल छुए ही नहीं है, ठीक है, और उन्होंने सिलेक्शन पाया है सेल्फ स्टडी बुक्स लेकर के और खुद के नोट्स तैयार करके, ठीक है। अब तो आपके पास संसाधन है बहुत सारे, अब आप और अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। सुपर टेट है क्या, तो ये उत्तर प्रदेश में सहायक प्राथमिक अध्यापकों के लिए जो वैकेंसी का एग्जाम होता है, इसका नाम लोगों ने रख दिया है, कुछ कोचिंग संस्थाओं ने रख दिया सुपर टेट। बाकी सुपर टेट कोई भी लिखित रूप में ऐसी परीक्षा नहीं होती है, ठीक है। टेट के बाद ये परीक्षा हुई, इसीलिए इसको सुपर टेट नाम रख दिया गया। और ये परीक्षा अब तक दो बार हुई है। 2018 में अड़सठ हजार पाँच सौ वैकेंसी आई थी, जिसमें बीएड शामिल नहीं था। 2019 में उनहत्तर हजार पदों पर भर्ती हुई, उसमें बीएड शामिल था। तो ये थोड़ा सा आपको समझना है। 2018 वाली परीक्षा लिखित परीक्षा हुई थी, यानी ऑब्जेक्टिव नहीं थे, चार ऑप्शन नहीं थे, क्वेश्चन था, आपको अपने आप आंसर लिखना था। बहुत ज़्यादा धांधली हुई इसमें, बहुत ज़्यादा लोगों को इसमें हटाया भी गया जो संलिप्त थे, और अभी भी कुछ पद जो रह गए थे उस पर कुछ लोग मतलब ज्वाइनिंग कर रहे हैं। तो ये हुई बात। अभी तक दो परीक्षाएं हुई तो बहुत ज़्यादा आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर नहीं मिलेंगे। एक आपको ऑब्जेक्टिव पेपर मिल सकता है प्रीवियस ईयर और एक लिखित वाला मिल सकता है कि आप पैटर्न जान पाएं कि कैसे प्रश्न आ सकते हैं। ठीक है, तो दो परीक्षाएं हुई हैं। अब हम बात करते हैं इसके पैटर्न पर। और बहुत सारे लोग सरकार की चाल से अनजान हैं। ये शिक्षक भर्ती जो हुई है अड़सठ हजार पाँच सौ और उनहत्तर हजार, ये कोई नई भर्ती नहीं है। ये शिक्षा मित्रों के पद जो कोर्ट के द्वारा रिजेक्ट किए गए थे, ठीक है, सरकार की चाल की वजह से वही पद भरे जा रहे हैं। देखा जाए तो ये कोई भर्ती पिछले पांच से दस सालों में नहीं हुई है, रियलिटी यही है। लेकिन सरकार क्या है, अभी जब इलेक्शन के टाइम रैलियां करेगी तो कहेगी कि हमने अड़सठ हजार पाँच सौ भर्ती की, हमने टीजीटी की भर्ती की, हमने उनहत्तर हजार भर्ती की। वास्तविकता कुछ और ही है। जो लोग जानते होंगे वो कमेंट करके हमें बताएंगे। ठीक है, अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि इसका पैटर्न क्या रहेगा, उस पर भी हम बात करेंगे। कुल 150 मिनट आपको समय मिलेगा हल करने के लिए। उसी में दो तीन बार कक्ष निरीक्षक आपके पास आएंगे, कहीं अंगूठा लगवाएंगे, कहीं साइन कराएंगे, और कम से कम 20 से 25 मिनट आपको ओएमआर भरने के लिए चाहिए। कौन वाला, वो डिटेल्स भरने की बात हम नहीं कर रहे हैं, जो आप बबल्स भरेंगे, आंसर भरेंगे उसके लिए। तो टाइम आपके पास कहने को ये ढाई घंटे है, आपके पास दो घंटे का शुद्ध टाइम है, इसी में आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन करने हैं। बहुत सारे लोगों को सब कुछ आता होता है, 130 क्वेश्चन आते होते हैं, लेकिन पेपर में 80 ही क्वेश्चन कर पाते हैं या 90 ही कर पाते हैं, बाद में रोना होता है। तो इसके लिए आप प्रैक्टिस जरूर करें। देखिए, एक होता है चीजों को आना, एक होता है पढ़ाना, ठीक है, दो चीजें हैं। आपको हो सकता है बहुत कुछ आता हो, लेकिन बच्चों के सामने अगर क्लास में खड़ा कर दिया जाए, ना पढ़ाएं, ना आप पढ़ा पाएं उतना अच्छे से। लेकिन एक टीचर है जो लगातार पढ़ा रहा है, हो सकता है उसको उतना नॉलेज ना हो, लेकिन उसकी परफॉर्मेंस वहां पर अच्छी होती है। तो यहां पर आपको अपने एग्जाम के लिए पहले से क्या तैयारी करनी है ये भी ध्यान रखना है कि सिर्फ आ, आपको सिर्फ रटा हुआ सब कुछ आता है ये मैटर नहीं करता। पेपर में आप कितने कम समय में कितने ज्यादा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, मैटर ये करता है। ठीक है, तो ये भी आपको माइंड में ध्यान रखना है। ये आप कहीं पे पॉइंट करते चलिए ताकि आप इस पर भी काम करें। पढ़ाई के साथ साथ स्मार्ट वर्क भी आपको करना है, वरना आप इस भीड़ में बहुत पीछे रह जाएंगे। पेपर की भाषा हिंदी और अंग्रेजी दोनों में ही होगी, यानी एक तरफ आपको इंग्लिश में क्वेश्चन दिखेगा, एक तरफ हिंदी में, तो घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। माइनस मार्किंग अभी तक नहीं हुई है और निन्यानवे प्रतिशत इस बार भी माइनस मार्किंग नहीं होगी। कौन कौन आवेदन कर सकता है? तो आप यूपी से हैं अगर आप, और यूपी टेट सीटेट में से कोई एक प्राइमरी वाला अगर आपने क्वालिफाई किया है, ठीक है, क्वालिफाई होना जरूरी है, नंबर कितने भी हो मैटर नहीं करता।
ठीक है, डीएलएड या बीएड में से कोई भी आपने पास किया हो, अपीयरिंग वाले इसमें भर नहीं सकते, ध्यान रखिएगा, कंप्लीट होना चाहिए जब भी ये वैकेंसी आएगी इसमें, क्योंकि ये क्वालिफाइंग एग्जाम नहीं, इससे आपको जॉब मिलनी है, तो यहाँ पर अपीयरिंग वाले मान्य नहीं होंगे तब तक। अगर आपका कंप्लीट हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, तो डीएलएड और बीएड दोनों ही प्राथमिक के लिए आवेदन कर पाएंगे। हमने आपको बताया सीटेट या यूपी टेट में से कोई भी आप एक क्वालिफाई हो आवेदन कर पाएंगे। अब यहाँ पे बच्चे पूछेंगे कि हम दोनों क्वालिफाई हैं, कौन सा लगाएं फॉर्म भरते समय जब भी आएगा, जिसमें नंबर ज़्यादा है वो लगाएं। ये भी सही रहेगा कि अगर इन फ्यूचर कभी भी मार्क्स जुड़ने की बात आई तो आप वो वाला सर्टिफिकेट वहां पर दिखा सकते हैं। ठीक है, इंटरव्यू अभी तक नहीं हुआ है और आगे भी नहीं होगा। अगर नई शिक्षा नीति का प्रभाव पड़ा तो फिर उस हिसाब से चीज़ें सब कुछ बदल जाएगा। फिलहाल आप पिछले पैटर्न पे तैयारी करें, इंटरव्यू अगर होगा तो सिर्फ आपके लिए नहीं होगा, वो सबके लिए होगा, उसकी तैयारी भी आप कर पाएंगे, क्योंकि आप ऐसे ही बीएड नहीं किए हैं। ठीक है, उससे घबराइए नहीं। मतलब आपने हाई स्कूल पास किया, इंटर ग्रेजुएशन, तब बीएड, तब टेट सीटेट क्वालिफाई किया है, तो ये बहुत छोटी सी चीज़ है, आप कर लेंगे, उसके लिए हम सारी चीज़ें बताएंगे। ठीक है, आयु सीमा की अगर हम बात करें तो 40 वर्ष से ज़्यादा ना हो और 21 वर्ष से कम ना हो, इसके बीच में जितने भी लोग हैं आवेदन कर पाएंगे। ये आयु कब से काउंट की जाएगी, ये जब फुल नोटिफिकेशन आएगा तब आपको जानकारी मिल जाएगी। फिलहाल 40 से ज़्यादा जो हैं वो नहीं भर पाएंगे, लेकिन यहाँ पर एससी, एसटी और ओबीसी को जो छूट मिलती है, आरक्षण मिलता है, वो मिलेगा। विकलांगों को यहाँ पे बात करी जा रही है 10 साल की छूट के लिए, तो इसको आप एक बार अभी हम आपको नोटिफिकेशन दिखा देंगे कि उसमें क्या लिखा हुआ है। चलिए आइए देख लीजिए पहले। तो यहाँ पर एससी एसटी के 5 साल के लिए छूट बताई जा रही है। इसको हम एक काम करते हैं, आपको ऑफिशियली दिखा देते हैं, इसको छोड़िएगा, इस चीज़ को आप अभी इग्नोर करिएगा। ये वाला देखिए, ठीक है, ये पिछला जो नोटिफिकेशन जियो जारी हुआ था उससे संबंधित आ, मतलब उसी से हमने इस चीज़ को लिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं, कहा जा रहा है प्राथमिक विद्यालय में सहायक अध्यापक के पद पर सीधी भर्ती के लिए परीक्षा है तो अभ्यर्थी की आयु 1 जुलाई 2018, ये पहले की बात है, मतलब जब वैकेंसी आई थी तब की, तो 21 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम 40 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। फिर यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, तो यहाँ पर 5 वर्ष की छूट है यहाँ पर, ठीक है, तो इसको आप इग्नोर करिए, यहाँ पे ये गलत टाइप हो गया है, ठीक है, इसीलिए हमने इसको ले लिया यहाँ पर। तो 5 वर्ष की छूट आपको मिल जाएगी, ठीक है। भूतपूर्व सैनिक है उनको भी यहाँ पर क्या है, 3 वर्ष से अधिक ना हो, इसको आप पढ़ लीजिएगा। कहा जा रहा है 62 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। फिर क्या कहा जा रहा है, विकलांग के लिए 15 वर्ष, तो 40 और 10 50 5 55, इसीलिए यहाँ पर हमने विकलांगों के लिए 55 वर्ष लिखा है, ठीक है, क्योंकि 15 साल की छूट इनको दी जा रही है। क्या कहा जा रहा है, किंतु किसी भी दशा में नियुक्ति की तिथि को अभ्यर्थी की आयु 55 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। 55 के अंदर जितने भी लोग हैं विकलांग कैटेगरी में वो आवेदन कर पाएंगे। बात करें अगर हम शिक्षा मित्र के मामले में अधिकतम आयु 60 वर्ष होनी चाहिए। 60 वर्ष के अंदर जितने भी शिक्षा मित्र हैं उनको एक बार और मौका सरकार देगी।
ठीक है, तो हमने आपको ये बता ही दिया कि यूपी टेट सीटेट में से कोई एक आप क्वालिफाई हो, डीएलएड या बीएड कोई भी आपने किया हो, कंप्लीट होना चाहिए। इस परीक्षा में आपको हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत तीनों ही लैंग्वेज पढ़नी पड़ेंगी। ये बात इसलिए मेंशन की गई है क्योंकि यूपी टेट में आपने एक कोई लैंग्वेज छोड़ा होगा अंग्रेजी या संस्कृत में से, यहाँ पर आपको तीनों पढ़नी पड़ेंगी। फ्री नोट्स के लिए आप हमारा टेलीग्राम का ऑफिशियल ग्रुप ज्वाइन कर लें, जिससे जुड़ने का डायरेक्ट लिंक आपको कमेंट बॉक्स में पहले कमेंट में मिल जाएगा। अगर आप वहां से ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं तो टेलीग्राम का ऐप ओपन करें और सबसे ऊपर सर्च बॉक्स में वन डे एग्जाम इस तरीके से लिखिएगा। ध्यान रखिएगा वन आपका डिजिट वाला होना चाहिए। नीचे जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे ज्वाइन का बटन आ जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आप टेलीग्राम के बारे में जानते ही नहीं हैं तो यहाँ पर हम एक वीडियो लगा देंगे जिसमें बिल्कुल शुरुआत से तरीका बताया गया है कि कैसे आपको टेलीग्राम से जुड़ना है। उस वीडियो का लिंक नीचे कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा, उसको देख करके आप ज्वाइन कर लीजिएगा, जहाँ पे हजारों बच्चे बिल्कुल फ्री में पीडीएफ प्राप्त कर रहे हैं और वहाँ पे आपका नंबर भी कहीं भी शेयर नहीं होता, मतलब नंबर किसी और को नहीं दिखता है। अब हम बात करेंगे क्या अन्य राज्य वाले भर सकते हैं क्या, तो देखिएगा यहाँ पे बात ये कही जा रही है, अगर आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे, निवास के बारे में चौथे पॉइंट में क्लियर किया गया है, ऐसे अभ्यर्थी आवेदन हेतु पात्र होंगे जो भारत के नागरिक हों तथा या तो उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हों अथवा आवेदन की तिथि के पूर्व उत्तर प्रदेश में निरंतर पांच वर्ष से, मतलब ये हुआ आपको ज्वाइनिंग के टाइम पांच वर्ष पांच वर्ष का जो स्थायी निवास प्रमाण पत्र है वो दिखाना पड़ेगा। ठीक है, तो अगर आप देखिए पॉइंट को समझिएगा क्या कहा जा रहा है, उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हों, आवेदन की तिथि के पूर्व उत्तर प्रदेश में अगर आपके पास पांच साल का सर्टिफिकेट है स्थायी निवास का, तभी आप आवेदन करिएगा। बाकी ऑनलाइन आवेदन होगा हो तो जाएगा, लेकिन काउंसलिंग के टाइम आप बाहर हो जाएंगे, क्योंकि लिखा हुआ है अभ्यर्थी द्वारा निर्धारित प्रारूप पर सक्षम स्तर से निर्गत निवास प्रमाण पत्र चयन सत्यापन के समय चयन समिति के समक्ष प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। तो आपको निवास उत्तर प्रदेश का लगाना पड़ेगा। अब हम आ जाते हैं सिलेबस पे, किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। तो बात करते हैं यहाँ पर हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी भाषा टोटल कितने नंबर की आएगी, यह आएगी 40 नंबर की, 40 क्वेश्चन आएंगे। अगर आप कमेंट कर, करेंगे कि आपको बताया जाए एनालिसिस करके कि हिंदी में किस किस टॉपिक से पिछली बार प्रश्न पूछे गए थे, संस्कृत में, अंग्रेजी में, तो हम इसमें एक अलग से डिटेल वीडियो बना देंगे, उसमें हम आपको बता देंगे कौन कौन से टॉपिक से ज़्यादा प्रश्न पूछे गए थे। विज्ञान 10 अंक कहाँ से पढ़नी है, एससीईआरटी की किताबें पढ़िए, और समय बचता है तो आप एनसीईआरटी को भी पढ़ लीजिएगा। गणित की बात करें तो 20 सवाल आने हैं गणित के आपको। ईवीएस और एसएसटी मिला करके 10 अंक, शिक्षण कौशल 10 अंक, बाल मनोविज्ञान 10 अंक, 30 नंबर का आपका जीके जीएस और यूपी स्पेशल भी इसी में आ जाएगा और इसमें आपका करंट अफेयर्स। तो करंट अफेयर्स आप डेली पढ़ें, कहीं से भी पढ़ें। तार्किक ज्ञान मतलब रीजनिंग पाँच नंबर की आएगी। सूचना तकनीकी का मतलब है यहाँ पर कंप्यूटर से पाँच नंबर के क्वेश्चंस आएंगे। जीवन कौशल प्रबंधन अभिवृत्ति, इस पे हमने एक दो वीडियो बनाए हैं, आप चेक कर सकते हैं कैसे प्रश्न आ सकते हैं। तो ये चीज़ हमने आपको बता ही दी है कि भाषा चालीस नंबर की, विज्ञान दस, गणित दस, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। अब हम बात करें थोड़ा सा इसको अगर हम समराइज करें तो बाल मनोविज्ञान, शिक्षण पद्धति, जीवन कौशल, इसमें कुछ अलग नहीं है। जो आपने डीएलएड के टाइम या बीएड के टाइम पढ़ा है, उसके बाद आपने यूपी टेट में जो तैयारी की है वही सब आपको पढ़ना है, रिवाइज कर लेना है। तो अगर हम सब्जेक्ट को समराइज करें तो तीन को एक में मिला दें, ज़्यादा आपको डराने की डरने की आवश्यकता नहीं कि चौदह सब्जेक्ट हैं, ठीक है। अगर हम समराइज करें तो ये तीन सब्जेक्ट मिला करके इसको एक सब्जेक्ट बनाया जा सकता था, बट इन्होंने अलग अलग क्लियर कर दिया है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट आपके पास लगभग दस से कम ही है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम बात करें, हाँ देखिए सामान्य विज्ञान और करंट अफेयर्स, तो सामान्य विज्ञान में आप क्या पढ़ेंगे, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, विज्ञान, वही सब मिला करके तो सामान्य विज्ञान बनता है। इतिहास से क्वेश्चन आ जाएंगे, और भूगोल से आ जाएंगे, इसके अलावा राजनीति विज्ञान से क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है। तो ये अगर हम इसको एक में मिला दें, करंट अफेयर्स अलग कर दें, ये आपकी समझ है कि आप अपने माइंड पे प्रेशर ना लें कि चौदह विषय हैं, कैसे तैयारी होगी, ठीक है, बस इसके लिए है। अब यहाँ पे सिलेक्शन कैसे होगा, इसके लिए भी हमने एक अलग से वीडियो बनाया था कि कैसे आपको अपना गुणांक चेक करना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपके हाई स्कूल का दस प्रतिशत जुड़ा था पिछली बार, और इंटरमीडिएट का और स्नातक स्तर का दस प्रतिशत जुड़ा था। इसके अलावा डीएलएड या बीएड जो अभी आपने किया उसका दस प्रतिशत, और जो एग्जाम आप देंगे सुपर टेट का उसका साठ प्रतिशत अंक जुड़ने के बाद जो फाइनल कट ऑफ बनेगा उस पर सिलेक्शन होगा। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ ये वाला पास कर लें और आपको जॉब मिल जाए, ठीक है। इस बार अगर हम बात करें तो साठ साठ पैंसठ कट ऑफ लगा था, मतलब अगर आप साठ प्रतिशत ला रहे हैं, S C S T O B C other category में हैं, तो आप सिर्फ सुपर टेट क्वालिफाई माने जाएंगे, इससे आपको जॉब मिल जाए इस बात की कोई गारंटी नहीं है। लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे भी थे कि सिर्फ पास हुए थे और उनका यहाँ पर परसेंटेज अच्छा था, उनको जॉब मिल गई थी। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी थे कि उनके नंबर 120 थे, लेकिन यहाँ पर उनकी स्थिति बहुत ख़राब थी, उनको जॉब नहीं मिली, ठीक है। तो ये अब जो भी है सिस्टम भाई सरकार का, अब इस पर हम ये नहीं कहेंगे कि हटना चाहिए या नहीं हटना चाहिए, वरना आप लोग कहेंगे सर आप किसी का पक्ष ले रहे हैं। जो भी है सरकार ने जो रूल बनाए हैं, आप बताइएगा क्या ये ठीक है या नहीं ठीक है। ठीक है, फिलहाल आपको इस पर अभी फोकस करना है क्योंकि इसमें आप बदलाव नहीं कर सकते। जो होना था हो गया, अब आपकी किस्मत है या जो भी आप इसको समझिए, इस पर आप मेहनत करिए कि कम से कम 125 प्लस आ जाए, लेकिन जुड़ेगा ये भी, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। अब इस सिलेबस को अगर हम डिस्क्राइब करें तो चलिए बता देते हैं कौन कौन टॉपिक से क्या पढ़ना है। अभी तक जो भी हमने आपको बताया है, अगर कोई भी आपको बात अच्छी लगी हो, समझ में आया हो, तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, फटाफट से सभी लोग लाइक कर दीजिएगा। जैसा कि हमने आपको बताया कि यहाँ पर तीन लैंग्वेज आपको पढ़नी है, तो सिलेबस में सिंपल सा इन्होंने क्या लिख दिया है, सिर्फ व्याकरण लिख दिया है। अब व्याकरण में आपको सब कुछ पढ़ना है और साहित्य से भी प्रश्न आ सकता है, आया भी है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और हमने आपको बताया कि आप कमेंट करिए कि इसका एनालिसिस करके हम आपको एक वीडियो के माध्यम से बताएं कि किन किन टॉपिक से पिछली भर्ती में प्रश्न पूछे गए थे। एक पैराग्राफ आपका आएगा पद्यांश और एक आएगा गद्यांश का। ठीक है, ग्रामर यहाँ पे इंग्लिश में इन्होंने लिख दिया है और इसमें भी आपको पैराग्राफ हल करना होगा। विज्ञान में ये टॉपिक दिए हुए हैं जो कि S C E R T छः सात आठ की किताबों में मिल जाएंगे। दैनिक जीवन में विज्ञान, गति, बल, ऊर्जा, दूर, दूरी, प्रकाश, ये सब चीज़ें आपको पढ़नी है। ठीक है, इसके अलावा गणित की बात करें तो गणित में भी वही सब आपको पढ़ना है जो आपने यूपी टेट के लिए पढ़ा था। ध्यान रखिएगा, यूपी टेट के लिए पढ़ा था, सी टेट के लिए नहीं। सी टेट में शिक्षण आता है, यहाँ पर आपको गणित में शिक्षण के सवाल ज़्यादा नहीं मिलेंगे, ना के बराबर होंगे, एक आध आ गया तो आ गया, वरना नहीं आएगा। यानी गणित आपकी स्ट्रांग होनी चाहिए। और फिर से वही बात कहेंगे कि 20 क्वेश्चन आएंगे, अगर आप 20 क्वेश्चन 15 मिनट में लगा पा रहे हैं तो अच्छी बात है, है ना। बहुत फास्ट आपको क्वेश्चंस लगाने पड़ेंगे, आता सबको है, हो सकता है 20 मिनट को लगाने में आप एक 20 सवालों को लगाने में एक घंटा आप निकाल देंगे तो फिर आप बाहर हो जाएंगे इस रेस से। सिंपल सी बात है, इस पर आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है, अब पर्यावरण सामाजिक अध्ययन में क्या क्या टॉपिक दी हुई हैं, तो पृथ्वी की संरचना, नदियां, पर्वत, महाद्वीप, महासागर, जीव। अब आप क्या करिए, ये सिलेबस उठाइए, ठीक है, सिलेबस का पीडीएफ हम टेलीग्राम में शेयर कर देंगे। हिंदी आप डेली पढ़ ही रहे हैं, ग्रामर आपको थोड़ा थोड़ा आती है, थोड़ा थोड़ा रिवीजन करना है। अगर हम जीएस की बात करें या विज्ञान की बात करें तो विज्ञान छः सात आठ की किताबों में सारे टॉपिक मिल जाएंगे। बाकी जो हमने हस्तलिखित नोट्स बनाए उसमें भी ये टॉपिक है चैप्टर वाइज, तो आप उनको ले सकते हैं। गणित में आप जैसे एक एक नियम है तो एक एक नियम वाला वीडियो देखिए, कहीं से भी देखिए, यूट्यूब पे आप एक एक नियम लिखेंगे सैकड़ों वीडियो आपको मिल जाएंगे, है ना। क्षेत्रफल वाला वीडियो देखिए, औसत वाला देखिए। इसी तरीके से आपको जैसे पृथ्वी की संरचना है, यूट्यूब में बोल दीजिए पृथ्वी की संरचना, आपको पचासों वीडियो मिल जाएंगे। कोई ज़रूरी थोड़ी है कि हमें आप हम ही आपको सारा कुछ पढ़ा पाएँ या अन्य यूट्यूब चैनल वाला ही आपको सब कुछ पढ़ा पाए। आपके अंदर अगर पढ़ने की इच्छा है तो आप टॉपिक को बस यूट्यूब में लिख दीजिए, आपको मिल जाएगा। नदियों के बारे में, इससे हमारा नुकसान है।
क्योंकि आप दूसरे चैनल पे जाएंगे, हो सकता है फिर हमारे चैनल पे वीडियोस ना देखें, बट आपका सिलेक्शन यहाँ पर ज़रूरी है। आप कहीं से भी पढ़ें, नदियों के बारे में डिटेल से पढ़ें, पर्वत के बारे में पढ़ें, महासागर, जीव, महाद्वीप, अक्षांश, देशांतर, भारतीय संविधान लिख दिया इन्होंने, लेकिन पढ़ना आपको पूरा है। समाज सुधारक, ठीक है, स्वतंत्रता संग्राम, भारतीय अध्ययन, हमारी शासन व्यवस्था, यातायात, सड़क सुरक्षा, अर्थव्यवस्था, चुनौतियां, संस्कृति, विरासत, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। शिक्षण कौशल में वही सब है जो आपने सीटेट, UPTET में पढ़ा है। समावेशी शिक्षा आपने पढ़ा है, प्रारंभिक शिक्षा का नवीन प्रयास पढ़ा है, समावेशी शिक्षा के अंतर्गत सारी चीज़ें, प्रतिभाशाली बालक है ना, बालकों के प्रकार जो वर्गीकरण है वो सब आपको पढ़ना है। बाल मनोविज्ञान में वैयक्तिक विभिन्नता, बाल विकास को कौन कौन से कारक प्रभावित करते हैं, अधिगम, पढ़ने के लिए वातावरण, सीखने के सिद्धांत सभी कोहलर, पावलोव, ये सब इसमें आ जाएगा। ठीक है, ये आपका समावेशी शिक्षा का ही पार्ट है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे करंट अफेयर्स। तो करंट अफेयर्स आप डेली नहीं पढ़ रहे हैं तो आज से शुरू कर दीजिएगा। अंतर्राष्ट्रीय जो क्रियाकलाप जो होते रहते हैं, कहीं मीटिंग हो रही, कहीं कुछ हो रहा है, इन सब के बारे में, ठीक है। रचनाएं आपको पढ़नी, एक किताब आपसे पूछी जाती है कि ये पुस्तक किसकी है, संस्कृति से संबंधित, ये नृत्य किसका है, किस राज्य से संबंधित है, ऐसे प्रश्न आते हैं। और रीजनिंग आएगी पाँच नंबर की, पाँच सवाल आपको रीजनिंग के करने हैं। तीस नंबर में आपको करंट अफेयर्स, जीके जीएस, दस नंबर का यहाँ पर सीडीपी आपको पढ़ना सब पड़ेगा, आएगा थोड़ा थोड़ा। कंप्यूटर के पांच क्वेश्चंस आएंगे। पिछली बार क्वेश्चंस कैसे पूछे गए थे उसको हमने हल कराया है, पिछला पेपर कैसा आया था उसको भी हमने हल कराया है, उसको आप देखें, चेक करें, लिंक कमेंट बॉक्स में मिलेगा। जीवन कौशल में कुछ अलग नहीं आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना है, इस पर हम वीडियो बहुत जल्द बना करके आपको देंगे, वो आप देखिएगा। तो बस यही सब आपको पढ़ना है। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट रह गया हो अभी भी तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करें और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। यहाँ पर पिछला पेपर कैसा हुआ था उसका वीडियो का लिंक हमने लगा दिया है, क्लिक करें और देखें किस तरीके के क्वेश्चंस आए थे, कौन सा आपका वीक सब्जेक्ट है उस पर फोकस करें और पूरी रणनीति वाला एक अलग से वीडियो हम देंगे जिसमें आपको बताएंगे कि तैयारी कैसे करनी है।